आज हम बनाएंगे बेसन की चीला और ये चीला बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होता है सुबह breakfast के लिए। और इसके लिए हम ले लेंगे ये बेसन। बेसन हमने दो कप ले लिया है और इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून मैदा और कटा हुआ धनिया, हरा धनिया और छोटी सी प्याज काट के डाला है बारीक बारीक, थोड़ा सा हरी मिर्च डाला है, कलर के लिए हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार और लाल मिर्च डाला है। मिर्च भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। अजवाइन डाल रही हूँ मैं और सारे इंग्रेडिएंट को एक बार मिक्स कर लेंगे। इसमें हमने रेगुलर नमक डाला है। इसमें अभी हम डालेंगे ये Black salt और थोड़ा सा चाट masala और पिंच, एक pinch baking powder, baking soda भी डाल सकते हैं। और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसका एक अच्छा वाला बैटर बनाएंगे जिससे बहुत ज़्यादा पतला ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा। इस तरह से बैटर बना लेंगे, कंसिस्टेंसी ऐसा होना चाहिए। एक तावा गरम कर लेंगे, तावा में डालेंगे थोड़ा सा ऑयल और ऑयल डालने के बाद हम इस तरह से दो स्पून बैटर डाल देंगे और बैटर डालने के बाद अच्छे से स्प्रेड कर देंगे और एक साइड से जैसे सिक जाए तो हम इसको पलट के दूसरे साइड को भी इस तरह से कुक कर लेंगे। ये देखिए दोनों साइड से ये अच्छे से सिक गया है और इसको हम निकाल लेंगे और इसी तरह से हम दूसरी और भी बना लेंगे। ये देखिए ये बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी नाश्ता है। इस तरह से बना के आप हरे धनिया की चटनी या टमाटो केचप के साथ परोस सकते हैं। और इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगा। बच्चों के tiffin में भी बना के दे सकते हैं।